SSC CGL 2022 के मेंस के दो शिफ्ट्स का एग्जाम कंडक्ट हो चुका है, दो शिफ्ट्स अभी बाकी रहती है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्या अभी तक जो पेपर आया है वो सचमुच बहुत आसान था। उसके बाद हम बात करेंगे कि पेपर लेवल के अकॉर्डिंग एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है, और हम ये भी समझेंगे कि जैसे ही typing और computer आ रही है एग्जाम में उसका क्या इंपैक्ट रह सकता है कट ऑफ पे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या इस बार का पेपर सचमुच में बहुत आसान आया है। तो देखो ऐसा है, ये जो आसान पेपर की कहानी है ना, ये हर साल फैलाई जाती है और हर एग्ज़ाम में फैलाई जाती है, और ऐसा करने वाले मेजॉरिटी दो तरह के स्टूडेंट्स होते हैं। पहली कैटेगरी वो जो बेकार का र्यूमर फैलाते हैं कि इस बार का पेपर बहुत ही आसान है और एग्ज़ाम बहुत ईजी है, कट ऑफ बहुत हाई जाएगी, और ऐसा सुन के बाकी लोग जो एग्ज़ाम देने वाले होते हैं उनके मन में बेकार का डर बैठता है और एग्ज़ाम ख़राब करके चले आते हैं। तो ऐसे लोगों की वजह से ज़्यादा बच्चे तो नहीं, लेकिन कुछ बच्चे होते हैं जो मिसगाइड होकर एग्ज़ाम में ख़राब परफॉर्म करके आते हैं। तो आपको ऐसे लोगों को इग्नोर करना है। दूसरी कैटेगरी उन स्टूडेंट्स की है जो ये समझते हैं कि अटेम्प्ट्स का मतलब एक्यूरेसी है, और ऐसे जो स्टूडेंट्स होते हैं उनकी वजह से ये र्यूमर ज़्यादा फैलता है कि पेपर आसान आया है, लेकिन ऑब्वियस सी बात है अटेम्प्ट्स का मतलब एक्यूरेसी नहीं होता है। एग्जामिनेशन हॉल के बाहर आके हमको साइकोलॉजिकली वही चीज़ें याद रहती हैं जो आसान होती हैं, जो चीज़ें टफ होती हैं उनको हम भूल जाते हैं, या जहाँ पे हमने तुक्का मारा होता है वो हम भूल जाते हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपके एक्चुअल स्कोर को इम्पैक्ट करती हैं। इसलिए जो भी अभी मार्केट में र्यूमर फैला हुआ है कि पेपर बहुत आसान है, उस पर ना जाएं। एग्जाम में बिल्कुल फ्री माइंडसेट से जाके पेपर को अटेम्प्ट करना है आपको, जिनका भी अभी एग्जाम रहता है। अब बात करते हैं पेपर के लेवल की। तो पेपर में चार सब्जेक्ट होते हैं, मैथ, रीजनिंग, जीके और इंग्लिश। तो इसमें अगर हम मैथ्स की बात करें तो मैथ्स आपका इस बार सच में ईजी आ रहा है, लेकिन मैथ्स के ईजी होने का मतलब ये नहीं है कि आपका पूरा पेपर आसान है। एसएससी का मतलब मैथ्स का पेपर नहीं है, एसएससी का मतलब इस बार चार सब्जेक्ट्स हैं। तो अगर आपका मैथ्स का पेपर आसान है, इसका मतलब ये नहीं है कि पेपर हलवा हो गया और कोई भी कितना भी स्कोर कर लेगा। रीजनिंग का जो पेपर आया है उसका लेवल अच्छा है, जैसा एसएससी पहले क्वेश्चंस पूछती थी उसमें कुछ चेंजेस भी हैं जो आपके क्रिटिकल रीजनिंग के क्वेश्चंस हैं, और डेटा सफिशिएंसी के भी क्वेश्चंस आए हैं कि वेदर ऑप्शन वन is enough और वेदर ऑप्शन टू is enough. तो ऐसा जो पैटर्न है वो बैंकिंग वालों के लिए अच्छा है, लेकिन एसएससी वालों के लिए नया है। तो मैं यही कहूँगा कि ये जो पेपर आया था आपका रीजनिंग का, वो थोड़ा मॉडरेट लेवल का था। जीके की बात करें तो जीके वैसा ही पूछा गया है जैसा एसएससी हमेशा से पूछती है। हमेशा ही जीके अनप्रेडिक्टेबल होता है और इस बार भी रहा। करंट अफेयर्स के क्वेश्चन देखने को नहीं मिले हैं, जो आर्ट एंड कल्चर काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट था टीसीएस के एग्जाम्स का, वो भी देखने को नहीं मिला है। इंग्लिश भी जो पूछा गया है वो काफ़ी अच्छे लेवल का पूछा गया है, और मुझे लगता है इसमें जो भी लोग 44, 45 या एबव 40 मार्क करके आ रहे हैं, एक्यूरेसी इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करेगी, क्योंकि ऑप्शंस हमेशा ही क्लोज होते हैं और जब आपकी आंसर की आएगी आपको तभी पता चलेगा कि इसमें कितना आपने एक्चुअली स्कोर करा है। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर किसी ने बहुत अच्छी प्रिपरेशन की है इस एग्जाम की और वो 4600 ग्रेड पे को टारगेट कर रहा है, तो मैथ्स में अगर 28 क्वेश्चंस करेक्ट हैं तो बहुत ही अच्छा स्कोर है। रीजनिंग में आपके 26 क्वेश्चंस करेक्ट हैं तो बहुत अच्छा स्कोर है। जीके में मैं कहूँगा 10 क्वेश्चंस अगर आपने करेक्ट कर दिए तो ये बहुत ही अच्छा स्कोर होगा, और इंग्लिश में 40 क्वेश्चंस अगर आपने करेक्ट कर दिए तो ये बहुत ही अच्छा स्कोर माना जाएगा। और एक बात है, एसएससी जैसा पेपर सेट कर रही है इंग्लिश का, उसमें आप भी ये समझ रहे होंगे कि कॉम्प्रिहेंशन बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट हो चुका है। और इसके लिए मैंने एक बुक बनाई है रुक्मिणी पब्लिकेशन के साथ मिलकर। कॉम्प्रिहेंशन के लिए ऐसी कोई भी बुक अभी मार्केट में नहीं है जो आपकी अंडरस्टैंडिंग को धीरे धीरे इंप्रूव करे। इस बुक में मैंने तीन टॉपिक्स, कॉम्प्रिहेंशन, क्लोज टेस्ट और पैराजम्बल, इन तीनों टॉपिक्स के टीसीएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को लेवल वाइज अरेंज करके आपको दिया है। तो जैसी आपकी अंडरस्टैंडिंग हो इंग्लिश में, उसके अकॉर्डिंग आप लेवल वाइज प्रैक्टिस कर सकते हो। अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग इतनी अच्छी नहीं है तो आप सारे एग्जाम्स के इन सारे टॉपिक्स के लेवल 1 के क्वेश्चंस पहले अटेम्प्ट करो, उसके बाद लेवल 2 पे जाओ और उसके बाद लेवल 3 पे जाओ। ऐसा करके आपको बहुत फ़ायदा होगा। इस बुक को आप Amazon, Flipkart या रुक्मिणी पब्लिकेशन की वेबसाइट से खरीद सकते हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप इस बुक के बारे में और जानना चाहते हैं तो इस पर मैंने एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब बात करते हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ की। देखो, कट ऑफ की डिटेल एनालिसिस तो तभी हो पाएगी जब आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा, बट अभी के लिए मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ जो आप लोगों के मन में डाउट भी है और जो आप लोग मुझसे पूछ भी रहे हैं, जिनका भी आगे एग्जाम है उनके लिए। तो सबसे पहले बात करते हैं एक्यूरेसी की। मुझे लगता है इस बार जो 1/3 निगेटिव मार्किंग है वो सबसे ज़्यादा इफेक्ट करेगी कट ऑफ को। और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, जैसे क्वेश्चन सेट किए गए हैं रीजनिंग में, जीके में, इंग्लिश में और स्पेशली सेक्शन 2 में, बच्चे जितना स्कोर एक्सपेक्ट कर रहे हैं एक्चुअल स्कोर काफ़ी कम रह सकता है निगेटिव मार्किंग की वजह से। दूसरा जो फैक्टर है typing और computer का, तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि typing और computer की वजह से कट ऑफ बहुत ज़्यादा नीचे नहीं गिरती। आप लोग खुद को खुश करने के लिए ये चीज़ समझा सकते हो कि typing और computer की वजह से कट ऑफ बहुत ज़्यादा नीचे गिरेगी, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आप ऐसे समझो, typing का जो इफेक्ट है वो जो हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड वाली जो पोस्ट हैं, जो सीपीटी और डीईएसटी वाली पोस्ट हैं, उसमें थोड़ा बहुत देखने मिल सकता है। लेकिन जो लोअर पोस्ट है जिसमें ये हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड नहीं लगेगा, जहाँ पे ये 20% एरर कैलकुलेशन चलेगी, वहाँ पे आप बिल्कुल ऐसा समझो कि कोई भी कट ऑफ पे डिफरेंस नहीं आएगा। और ये हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड वाले भी जो पोस्ट हैं, मैं आपको एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, typing की वजह से बहुत ज़्यादा मार्क्स का डिफरेंस नहीं आता। मेरे अकॉर्डिंग इस बार हार्डली 2 से 3 मार्क्स का डिफरेंस आ सकता है आपके कट ऑफ में, उससे ज़्यादा का नहीं। सेम ही चीज़ मैं आपको computer के लिए कहूँगा। computer में क्वालिफाई करने के लिए आपको 30% मार्क्स लाने हैं, मतलब करीब 6 क्वेश्चंस आपको करेक्ट करना है। तो यहाँ पे भी कट ऑफ पे इफेक्ट पड़ने के चांसेस बहुत ही कम है। जो हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड वाली पोस्ट है उसमें मुझे लगता है थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ सकता है, लेकिन क्योंकि ये जो हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड है एसएससी ने अभी तक बताया ही नहीं है कि वो कितना रखेंगे। हो सकता है अगर 30% जनरली रखा है उन्होंने तो वो 40% रख दें या 50% रख दें या 60% रख दें, तो इस पर डिपेंड करेगा कि कट ऑफ पे कितना डिफरेंस आता है।
और अगर मैं एक एजम्पशन भी लेके चलूँ कि एसएससी इस हायर क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड को 50% के अराउंड रखेगी, तो भी मुझे लगता है कि आपकी कट ऑफ पे 4 से 5 मार्क्स, उससे ज़्यादा का डिफरेंस नहीं आएगा। और ये बात जब आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा उसके बाद जो मैं कट ऑफ के एनालिसिस करूँगा उसमें आपको समझाऊंगा। अब जो लोग भी इस चैनल पे पहले से जुड़े हैं उन्हें ये पता होगा कि मैंने एक टारगेट स्कोर बताया था 4600 और 4200 ग्रेड पे के लिए और 28 और 2400 ग्रेड पे के लिए। जिन लोगों को भी ये याद है टारगेट स्कोर और जिन लोगों ने भी इसको फॉलो किया है वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपने ऐसा परफॉर्म किया या नहीं। तो मुझे लगता है कि जो अभी तक का आपका पेपर का लेवल रहा है मेंस का, उसके अकॉर्डिंग कट ऑफ इसी के अराउंड रह सकती है। और आप में से अभी भी बहुत सारे लोगों को typing और computer में कन्फ्यूजन है, इससे रिलेटेड मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली, उसको मैंने एक प्लेलिस्ट में भी डाल दिया है जो tier 2 की प्रिपरेशन प्लेलिस्ट है। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं शेयर कर दूंगा। किसी भी तरह की कन्फ्यूजन के लिए आप उन प्लेलिस्ट की वीडियोस को देखिए, आपको हर कुछ समझ में आ जाएगा, आपको कमेंट करके पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको इस चैनल का कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.